Good morning, खमा गणिसा, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल neetu chouhan vlogs में। और आप सबके क्या हालचाल कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे। और मैं भी अच्छी हूँ, स्वस्थ हूँ, मस्त हूँ, खुश हूँ। सुबह का टाइम है, आज मैं अपना पूरा रूटीन शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। सुबह 5 बजे से लेकर रात को 10 बजे तक का मेरा पूरा रूटीन। तो सुबह आपने देखा मैंने बना ली है भरवा टींडसी की सब्जी, आटा लगा लिया है, चाय बनने के लिए रख दी है और बाकी जो मेरा रूटीन होता है वो सब मैंने कर लिया है। मंदिर जाकर मैं भोलेनाथ को जल चढ़ा के आ गई हूँ और जो मैं भोलेनाथ को जल चढ़ाती हूँ उसमें से थोड़ा सा जल मैं जो शिवलिंग से निकलता है ना वो वाला जल मैं लेकर के आती हूँ और मैं पूरे घर पर छिड़क देती हूँ, हर रूम्स में, किचन में, हॉल में। और जो जल बच जाता है थोड़ा सा वो मैं प्रसाद के रूप में ग्रहण कर लेती हूँ। और उसके बाद मैं जाऊँगी मेरे बेडरूम में, क्योंकि 2-3 दिन हो गए मैं रोज़ सोच रही हूँ कि मेरे बेडरूम की जो बेडशीट है वो चेंज कर दूँ, क्योंकि काफ़ी गंदी लग रही थी मुझे, लेकिन टाइम नहीं मिल पा रहा था। और कभी टाइम मिलता है तो मैं भूल जाती हूँ, याद नहीं रहता। तो आज थोड़ा सा समय मुझे मिल गया है तो मैंने सोचा चलो 5 मिनट लगेगी, फटाफट इसकी बेडशीट भी चेंज कर देते हैं। और सब लोग मुझे बोलते हैं कि आपका घर हमेशा ऑर्गेनाइज रहता है, नीट एंड क्लीन रहता है, साफ़ सुथरा रहता है, ऐसा लगता है कि आपने अभी दिवाली की सफाई की है। तो ऐसा है कि आप होली दिवाली वेट करोगे ना कि होली आएगी तब सफाई करेंगे, दिवाली आएगी तो सफाई करेंगे, रक्षाबंधन आएगी तो सफाई करेंगे, तो तो आपका घर देखो गंदा ही रहेगा और अनऑर्गेनाइज रहेगा। लेकिन मैं ऐसा नहीं करती हूँ। मुझे जब जैसा समय मिलता है, वीक में एक बार, वीक में 2 बार, महीने में 3-4 बार, जैसा भी मुझे टाइम मिलता है, मैं एक रूम पकड़ती हूँ तो मैं उसको क्लीन कर देती हूँ। और अगर एक ड्रॉर मुझे लग रही है, इस ड्रॉर को मैंने काफ़ी दिन हो गया चेक नहीं किया, छेड़ा नहीं है, तो मैं उसको एक चेक करती हूँ। अगर कुछ कहते हैं ना कि बाहर ऐसी चीज़ें होती हैं हमारे घर के अंदर जो हम डेली काम में नहीं लेते हैं, पर ये सोच के रख देते हैं कि हाँ कभी काम आएगी, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो उसे डीक्लटर कर देना, किसी ज़रूरतमंद इंसान को दे देना। तो ऐसा बस फिर चाय वाय पी करके हम लोग निकल गए हैं मॉर्निंग वॉक के लिए। और यहाँ पर पतिदेव हम लोग थोड़ी मस्ती मजाक करते हैं, क्योंकि मेरे पति थोड़ा सा कम बोलते हैं, कम हंसते हैं। तो जब मेरा मन होता है ना हंसने बोलने का, तो फिर मैं उनको भी टांग खिंचाई करती रहती हूँ ताकि वो भी थोड़ा सा हंस ले बोल ले। और आप लोग बताइएगा आपके हस्बैंड कैसे हैं, कम बोलते हैं, कम हंसते हैं? वैसे ये कम बोलते हैं, लेकिन शुरू शुरू में जब मेरी शादी हुई थी ना तो मुझे लगता था कि ये ना गुस्से वाले हैं, खड़ूस हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी गुस्से वाले नहीं हैं, इनको बिल्कुल गुस्सा नहीं आता। साल में कोई एक बार कभी गलती से आ गया तो आ गया, और वो भी गुस्सा ऐसा कि बिल्कुल दूध के उफान के जैसे कि एकदम से आया और एकदम वापस नॉर्मल शांत एकदम। तो गुस्से वाले नहीं है, मुझे लगता है इनके मुकाबले तो मैं शायद गुस्से वाली हूँ, मुझे थोड़ा शायद गुस्सा आ जाता है, थोड़ा क्या हाँ आता है यार, क्योंकि मुझे क्या है घर को ऑर्गेनाइज रखना, घर को साफ़ सुथरा रखना पसंद है और मैं अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट कोशिश करती हूँ। तो ये थोड़ा कुछ बिगाड़ा करता है ना तो फिर मुझे थोड़ा गुस्सा आ जाता है, बाकी इनको बिल्कुल गुस्सा नहीं आता। लेकिन हाँ कम बोलते हैं, कम हंसते हैं, तो कोई भी इनसे मिलता है ना तो वो ये सोचता है घमंडी है, खड़ूस है, ऐसा है वैसे है, लेकिन ये बहुत ही अच्छे इंसान हैं, बहुत ही हेल्पफुल नेचर के हैं, लोगों की बहुत हेल्प करते हैं। हाँ कम बोलने वालों को लोग नॉर्मली ऐसा ही समझते हैं। और यहाँ मॉर्निंग वॉक करके हम लोग आ गए हैं सब्जी सामान लेने के लिए। सबसे पहले मैं आई हूँ उत्तम फ्रेश, यहाँ से लूँगी मैं फ्रेश फ्रेश सब्जियाँ। बहुत सालों से मैं यहीं पे सब्जियाँ ले रही हूँ। और आज पतिदेव अपनी पार्टी करने नहीं गए हैं क्योंकि आज हमारी थोड़ी सी झटपट हो गई थी, थोड़ी सी अनबन हो गई थी मामूली सी एक मिनट की, लेकिन तो मुझे खुश करने के लिए बोलते हैं चल आज मैं तेरे साथ सब्जी सामान लेने चलता हूँ। फिर मैंने सब्जी ली, सामान लिया और यहाँ से लक्ष्मी डेयरी से मैंने ली ब्रेड, क्योंकि बहुत दिन हो गए ब्रेड का नाश्ता नहीं किया। और यहाँ हम आए हैं सरदारपुरा, क्योंकि आने वाले कुछ समय में तीन तारीख से लेकर नौ तारीख तक यहाँ सरदारपुरा में मोटर मर्चेंट, हाँ मोटर मर्चेंट कोई हॉल है, इसके अंदर होने वाली है कथा, तो मैं वहाँ जाने वाली हूँ। तो पतिदेव ने बोला चल तुझे मैं वो जगह दिखा देती हूँ, वरना तू कहाँ ढूंढती फिरेगी, उस दिन आएगी तब। तो तीन से नौ तारीख तक कथा है, सुबह दस बजे से शायद एक बजे तक और शाम को शायद छः से साढ़े आठ, तो ऐसा करके कोई कथा का टाइमिंग है। तो अगर आप लोग जोधपुर में हैं तो ज़रूर आइएगा, आप लोग भी महाराज के दर्शन करिएगा, कथा सुनिएगा। और यहाँ हम घर पहुँच गए हैं और बस अब मैं करूँगी सब्जी और सामान को जगह पे लगाऊंगी और साइड में बनाने के लिए रख दूँगी चाय। ब्रेकफास्ट हम आते लेकर के आए हैं, पतिदेव चौधरी के मिर्ची बड़े लाए हैं और मेरे लिए एक मूंग दाल कचौरी। मैंने मना किया था मत लो यार मत लो, पर मेरे पति इतने ख़राब है ना कि इनको खुद को खाना होता ना तो ज़बरदस्ती मुझे भी खिलाएंगे। बोले मैं अकेला खाता हूँ, तू नहीं खाती ना तो मुझे अच्छा नहीं लगता। तो ज़बरदस्ती मेरे लिए भी एक मूंग दाल कचौरी लेके आए, जिसमें थोड़ी सी मैंने गाड़ी में खा ली थी, क्योंकि मैं बहुत बड़ी भुक्कड़ हूँ, मुझे ना भूख जल्दी लग जाती है, टाइम टू टाइम मुझे भूख लगती है। और एक दिन पहले मैंने डिनर कर लिया था छः सवा छः बजे, तो वैसे भी मुझे नौ बजे ब्रेकफास्ट चाहिए और आज मेरा थोड़ा सा लेट हो गया था। तो यहाँ पर मैंने सारे सब्जी सामान जगह पे लगा दिए हैं और चाय बनने के लिए रख दी है। चाय में डाल रही हूँ अदरक, बिना अदरक वाली चाय मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रही है, क्यों पता नहीं क्यों कुछ लोग प्लेन चाय पी लेते हैं लेकिन मुझे अच्छी नहीं लगती। और इसी के बीच में मुझे थोड़ा सा समय मिला तो मैंने सोचा चलो चार पांच बर्तन है उसी को धो लेती हूँ, क्योंकि जितना टाइम मिले ना आपको पाँच मिनट मिले तो उसके ये नहीं कि हाँ चलो बैठ जाएँ, नहीं, मुझे पाँच मिनट मिले दो मिनट मिले तो मैं अपना काम निपटा लेती हूँ। बर्तन मांजने के बाद भी मुझे दो मिनट मिल गई। तो यहाँ पतिदेव के लिए बोतल भर के रख दी और जो दूध की भरनी है वो ऑफिस से आते हुए दूध लेकर के आते हैं।
तो बस यहाँ मैंने दूध की बरनी भी उनके रख दी है बाहर टीवी यूनिट पे, ताकि जब वो जाए तो साथ लेकर के जाए, शाम को आते हुए दूध लेके जाए। और यहाँ हमारी थोड़ी बहुत बातें बातें चल रही है। पतिदेव का ऑर्डर आ रहा है कि चाय के साथ दो बिस्किट लेके आना। और यहाँ जो मैं नाश्ता लेके आई थी ना, उसको मैंने तवे पे गर्म करने के लिए रख दिया है ताकि वो थोड़ा सा गर्म हो जाए। ठंडे होते हैं ना तो अच्छे नहीं लगते। और पतिदेव अपने लिए इमरती भी लाए थे। मुझे इमरती इतनी पसंद नहीं है, मुझे पसंद है जलेबी, वो भी गर्मा गर्म, कि एकदम बलती बलती हो, गरम गरम जलेबी हो, वो खाऊं जब तक तो मुझे अच्छी लगती है, ठंडी होने के बाद मुझे अच्छी नहीं लगती। फिर भी हाँ ये है कि मैं फेंकती नहीं हूँ, मैं उसको क्या करती हूँ, दूध के साथ खा लेती हूँ, गुनगुना या थोड़ा सा गर्म दूध लेती हूँ, उसमें जलेबी के टुकड़े टुकड़े करती हूँ और खा लेती हूँ। और उसके नाश्ता वाश्ता करने के बाद मैं फिर से आ गई हूँ किचन में और अभी मैं बनाऊँगी रोटियाँ पतिदेव के लिए और मेरे लिए। पतिदेव की बना करके तो मैं कर दूँगी उनके लंच बॉक्स में पैक और बाहर टीवी यूनिट पे रख दूँगी ताकि वो जब ऑफिस निकले तो लेकर के जाए। और मेरी रोटी मैं रख दूँगी, क्योंकि जब मैं खाना खाती हूँ ना फिर बार बार कौन ही ना स्लैब गंदी करे, गैस गंदा करे, पूरा गंदगी फिर से फैल जाती है। तो मैं उन्हीं के साथ में बना के रख देती हूँ। हाँ, खाते टाइम अगर इच्छा होती है ना कि सब्जी गर्म कर लूँ, रोटी गर्म कर लूँ, तो मैं फिर से गर्म कर लेती हूँ, और नहीं हो तो मैं ऐसे ही खा लेती हूँ। बस किचन से बाहर आई थी टिफ़िन रखने के लिए और देखा तो मुझे हॉल की डस्टिंग याद आ गई, तो बस थोड़ा सा मैं किचन को अधूरा छोड़ के इधर हॉल की तरफ आ गई हूँ। हॉल की डस्टिंग करूँगी और उसके बाद मैं फिर वही पहले जाऊँगी किचन साफ़ करूँगी, किचन का प्लेटफॉर्म साफ़ करूँगी, गैस साफ़ करूँगी, बर्तन साफ़ करूँगी, सिंक साफ़ करूँगी। और आप लोग अपना रूटीन ज़रूर शेयर करिएगा, आप लोग का रूटीन कितने बजे शुरू होता है। जैसे मेरा पाँच बजे से लेके सुबह पाँच बजे से लेके रात को दस बजे तक का मेरा पूरा रूटीन रहता है। और आप लोग कितने बजे उठते हो, कितने बजे दोपहर में सोते हो, कितने बजे रात को आपका काम ख़त्म हो जाता है, मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। जैसे मैं ना शाम को डिनर पाँच बजे बनाने लगती हूँ, छः बजे तक मेरा डिनर बन जाता है, छः सवा छः बजे तक मैं डिनर कर लेती हूँ। नॉर्मली मैंने लोगों को देखा है कि वो रात को आठ, साढ़े आठ, नौ बजे तक तो वो सोचते हैं कि आज डिनर में क्या बनाना है, और ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह, बारह बजे तक उनका डिनर होता है, फिर वो लोग सोते हैं। तो आप लोग ज़रूर मेरे साथ शेयर करना आप लोगों का रूटीन क्या रहता है, आप लोगों के सोने का, जागने का टाइमिंग क्या रहता है। और जिनके छोटे बच्चे हैं ना, उनको तो जल्दी जागना ही पड़ता है बच्चों के लंच बॉक्स के लिए। जब मेरे छोटे बच्चे थे ना तो मैं भी जल्दी उठती थी, हालांकि मैं अभी भी जल्दी उठती हूँ पाँच बजे, शुरू से आदत है जब से शादी हुई है। शादी के बाद एक बार मुझे डांट पड़ी थी उठने के लिए, वो दिन और आज का दिन है कि मैं लगातार पाँच बजे उठ ही जाती हूँ। जबकि मेरे सासू जी हमेशा बोलते हैं कि नीतू अटे कुण है थारा कि तू इतनी जल्दी उठ जावे, पर पता नहीं क्यों एक हैबिट हो गई, आँख खुल जाती है मेरी। और यहाँ बस झाड़ू डस्टिंग करने के बाद मैं आ गई हूँ पतिदेव के लिए छाछ बनाने के लिए। पतिदेव ऑफिस जाने से पहले छाछ पीते हैं और एक गिलास मैं मेरे बना के रख देती हूँ। और यहाँ पर मैं आज लगाने वाली हूँ फेस पैक। एक दो दिन हो गए मैंने फेस पैक लगाया ही नहीं, पता नहीं क्यों आलस कर गई क्या, तो मैंने फेस पैक लगाया नहीं, तो आज सोचा फेस पैक लगा लेती हूँ, कपड़े वपड़े धोऊंगी जब तक।
और यहाँ छाछ बना के पतिदेव को दूँगी, तब तक मुझे आवाज़ आ गई है कि बाहर वाले जो वॉशरूम है उसमें हैंड वॉश ख़त्म हो गया है। तो बस अब हैंड वॉश डालूँगी। और जैसे छोटे मोटे बहुत सारे काम हो जाते हैं घर में जिनकी गिनती ही नहीं होती। मतलब अगर हम ढीठ होके दोपहर में सोए ना ना तो भले पूरे दिन काम करते रहें, इतने घर में काम होते हैं। मतलब अगर बोले ना जैसे साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, वैसे सेम टू सेम घर में तीन सौ पैंसठ काम होते हैं, शायद उससे भी ज़्यादा छोटे मोटे बहुत सारे काम हो जाते हैं। तो बस यहाँ हैंड वॉश मैं डालूँगी, उसके बाद आज दोनों वॉशरूम धोने की सोच रही हूँ कि दोनों वॉशरूम धो लूँ। और यहाँ पतिदेव चले गए हैं तो मैंने सोचा चलो अभी टाइम है तो मैं एक ब्लॉग जो मैंने कल एडिट करके अपलोड करने के लिए लगाया था उसको मैं कर देती हूँ पब्लिक। उसके बाद मैं लगाऊंगी पोचे। पोचे लगाने के बाद मैं दोनों वॉशरूम धोऊंगी। वॉशरूम धोने के बाद मैं नहाऊंगी और नहाने के बाद फिर मैं करूँगी लंच, जो कि मैंने बनाई है भरवा टिंडी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा लंच टाइम हो गया है। इतना काम करते हैं ना तो भूख भी लगती है। कुछ लोग बोलते हैं हमें भूख नहीं लगती, नींद नहीं आती, पर भगवान की दया है टच वुड कि मुझे भूख भी लगती है, नींद भी आती है, क्योंकि थक जाते हैं। अभी करीबन ये टाइम हुआ सवा बारह के करीब और मुझे भूख लग गई है। मैं लेने आ गई हूँ मेरा लंच। लंच करते करते मुझे आवाज़ आई कि बाहर बहुत तेज़ बारिश आ रही है, तो यहाँ मैंने सोचा चलो मैं आपको भी नज़ारा दे देती हूँ बारिश का। बहुत ही तेज़ बारिश है, कैमरे में तो आपको नज़र भी नहीं आ रही होगी, इतनी तेज़ बारिश है। तो जी बारिश को देखते देखते मुझे याद आया कि मैंने कपड़े धो के रखे थे, तो बस यहाँ पे मैं आ गई हूँ कपड़े सुखाने के लिए। हालांकि अब धूप तो निकलेगी नहीं क्योंकि तेज़ बहुत तेज़ बारिश है, मालूम नहीं शाम तक धूप आएगी या बादल ही रहेंगे या फिर बारिश आएगी। सुबह पतिदेव ने बोला था आज तो बारिश आएगी नहीं, आज तो बारिश आएगी नहीं, पर देख लो बारिश आ गई और मैंने भी थोड़े कपड़े ज़्यादा धो दिए हैं। तो बस अभी मैं थोड़ी देर सोऊंगी ताकि मैं शाम को मुझे बनानी है दो प्यारी प्यारी रेसिपी जो कि मैं शेयर करूंगी आपके साथ neetu chouhan family पे, तो ज़रूर देखिएगा। यानी कि दो रेसिपी बनाने वाली हूँ भरवा मिर्ची की, दो तरह की अचारी मिर्ची बनाऊंगी। और यहाँ पर मैं आ गई हूँ किचन में क्योंकि मैंने सोने की कोशिश की लेकिन बादल के गरजने की इतनी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी कि मैं सो ही नहीं पाई। तो मैंने सोचा चलो फिर बेड पे इधर उधर करवट लेने से, टाइम वेस्ट करने से अच्छा है कि क्यों ना मैं रेसिपी ही बना लूँ। तो ये दोपहर का कम से कम टाइम है, समझ लो एक डेढ़ बजे का टाइम है। नींद नहीं आई तो मैं आ गई हूँ किचन में और डेढ़ बजे मैं वापस शाम के डिनर की तैयारी कर रही हूँ क्योंकि मैं रेसिपी बना रही हूँ। रेसिपी में ना थोड़ा समय ज़्यादा लगता है, तो मैंने सोचा चलो क्यों ना मैं दोपहर में ही रेसिपी बना लूँ। यहाँ पर मैंने बनाई है बेसन वाली भरवा मिर्ची, या समझ लो अचारी बेसन वाली भरवा मिर्ची। अलग रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो मेरी एक रेसिपी तो कंप्लीट हो गई है। तो इस कढ़ाई को मैं धोऊंगी क्योंकि आपको मालूम है मैं हमेशा ब्रेकफास्ट बनाऊं या लंच के लिए कोई सब्ज़ी बनाऊं, डिनर के लिए सब्ज़ी बनाऊं, मैं हमेशा इसी कढ़ाई में बनाती हूँ। ये कढ़ाई मेरे हाथ बैठी हुई है, बोलते हैं ना बहुत हैंडी है। तो बस ये रेसिपी मेरी हो गई है तैयार। यहाँ पर मैंने अलग बर्तन में निकाल दी है और जो पहली रेसिपी में जो बर्तन हुए ना, बस उनको मैं साफ़ कर दूँगी, क्योंकि थोड़े थोड़े बर्तन साफ़ करते रहो ना तो बहुत ज़्यादा वो लगती नहीं है, वरना सिंक ज़्यादा बढ़ जाए ना तो उनको देख के लगता है यार इतने बर्तन साफ़ करने हैं, यार इतने बर्तन साफ़ करने हैं। तो मेरी कोशिश रहती है दो चार पाँच दस जितने बर्तन हो पहले क्लीन कर दो। तो बस इनको क्लीन करूँगी और फिर शुरू करूँगी मैं मेरी दूसरी रेसिपी। तो मैं एक बार फिर से बोलूँगी, अगर आपको भरवा मिर्ची खाना पसंद है, मिर्ची की कोई भी रेसिपी पसंद है तो आप ये रेसिपी ज़रूर देखिएगा। neetu chouhan family पे मैं अपलोड करूँगी। और यहाँ देखो दूसरी रेसिपी मेरी बन चुकी है, भरवा मिर्ची या अचारी मिर्ची जो भी आप बोलो, ये भी बहुत टेस्टी थी। ये मैंने मेरे लिए बनाई थी क्योंकि ये बिना बेसन के बनी है, और वो बेसन वाली मैंने पतिदेव के लिए बनाई क्योंकि उनको बेसन वाली मिर्ची पसंद है। पसंद तो मुझे भी है, लेकिन वो है मरता क्या ना करता, क्या ही करें। तो मैंने ये वाली मेरे लिए बना दी है। लास्ट में डाल रही हूँ नींबू का रस, बहुत ही स्वादिष्ट बनी थी कसम से। मैंने जब दो रोटी लेके बैठी ना तो मैंने दो मिर्ची ली, फिर मुझे इतनी अच्छी लगी कि मैंने दो मिर्ची एक ही रोटी के साथ खा ली, फिर मैंने दो मिर्ची और ली है। तो यहाँ पर मेरी जो सेकंड रेसिपी है वो हो गई है तैयार। तो अभी क्या करूँगी मैं, ये रेसिपी की जो फ़ोटो वोटो क्लिक करूँगी, क्योंकि आपको मालूम है जब रेसिपी बनाते हैं ना तो आपको फ़ोटो भी इतनी अट्रैक्टिव डालनी पड़ती है ताकि सामने वाले बंदे अट्रैक्ट हो, उसको लगे कि यार ये रेसिपी तो देखनी चाहिए। तो यहाँ मेरी दूसरी रेसिपी बनने के बाद सबसे पहले करूँगी मैं किचन क्लीन, और उसके बाद में मैं फिर से बर्तन साफ़ करूँगी और फिर मैं बनाऊँगी रोटियाँ, यानी कि शाम का डिनर तैयार करके रख दूँगी। और मैं सोच रही हूँ कि आज मैं दोपहर में या तो कॉफ़ी पीऊँ, क्योंकि अभी टाइम हुआ है सवा चार बजे का और मैंने मेरी दो दोनों रेसिपी तैयार कर दी है। तो बस बर्तन साफ़ करके या सोच रही हूँ मैं चाय पीऊँ या सोच रही हूँ कॉफ़ी पीऊँ, और सोच रही हूँ कि आज कोई अच्छी सी मूवी वॉच करूँ, क्योंकि बहुत दिन हो गए मैंने कोई अच्छी मूवी देखी नहीं है। और पत, पतिदेव को ना वो थोड़ी पसंद है, जैसे कोई पॉलिटिक्स से रिलेटेड, स्मगलर, गुंडे, ब्लड, ये मिर्ज़ापुर टाइप की, और मुझे पसंद है थोड़ी फैमिली टाइप मूवी। तो देखते हैं मैं मेरी पसंद की कोई अच्छी सी मूवी वॉच करूँगी। उससे पहले मैं मेरे लिए चाय कॉफ़ी कुछ ना कुछ ज़रूर बनाऊँगी। और आप लोगों से भी बोलूँगी कि अपना मी टाइम आप लोग ज़रूर लिया करो। आप अपने लिए वो करो जो आपको पसंद है। जैसे आपको क्या पसंद है, मोबाइल चलाना, मोबाइल में क्या देखना पसंद है, लेकिन हाँ कि मोबाइल में भी देखो तो कुछ अच्छी चीज़ें देखो जिससे आपको कुछ हेल्प मिले, आपको कुछ सीखने को मिले, आपको कुछ नॉलेज मिले। यूँ नहीं कि बस टाइम वेस्ट करते रहते हैं। जैसे रील्स में भी कई रील्स ऐसी आती है इस इंस्टा पे जो बहुत काम की होती है। वैसे यूट्यूब पे भी कुछ चीज़ें ऐसी है जो बहुत काम की है, आपकी बहुत हेल्प कर मिलती है उनसे आपकी daily routine में, आपकी लाइफ में। तो यहाँ पर मैंने कॉफ़ी का जो माइंड था वो तो कर दिया रिजेक्ट कि नहीं कॉफ़ी नहीं पीऊँगी, मैं बनाऊँगी चाय। और चाय मैंने कम करके बनने के लिए रख दी है। इससे पहले मुझे पता चला है कि जो गुड़ वाला डब्बा है वो हो गया है खाली, तो मुझे गुड़ की जो बड़े बड़े भेली बोलते हैं, क्या बोलते हैं, उनको तोड़ के इस डब्बे में फिल करना है, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट डे चाय बनाऊँ तो मुझे फिर सुबह सुबह धमधम ना करना पड़े, क्योंकि जो गुड़ के जो भेली है ना, बड़ी बड़ी है एकदम पत्थर के जैसी, और इतनी हार्ड है ना कि उनको जब तोड़ते हैं ना तो बड़ी ज़ोर से आवाज़ आती है धम धम की। तो इस ऐसे में क्या पड़ोसी डिस्टर्ब हो, किसी को परेशानी हो, सुबह सुबह तोड़े तो अच्छा नहीं लगता। तो अभी जो टाइम है एकदम परफेक्ट टाइम है, यहाँ पे मैं इसको बस तोड़ के डब्बे में भर दूँगी और फिर बस कुछ दिन के लिए शांति। और आप लोग बताइएगा, आप लोग चाय पीते हो, गुड़ की वाली पीते हो या चीनी वाली पीते हो या एकदम फीकी पीते हो, या फिर आप लोग ग्रीन टी वाले हो तो भी मुझे ज़रूर बताइएगा। पर पता नहीं क्यों यार मुझे ग्रीन टी पसंद नहीं है। एक बार शुरू शुरू में कुछ जोश चढ़ा था कि बोलते हैं कि ग्रीन टी से पतले होते हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है। मैंने तो एक पैकेट पूरा पी लिया था, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ा, बहुत साल पहले की बात है। और अभी तो एक रील भी आ रही है कि है ना, ग्रीन टी पी के पतले नहीं होगे, ग्रीन टी के पत्ते पहाड़ों पे चढ़ोगे ना वो तोड़ने के लिए, जब जाके तुम पतले होगे। और यहाँ पर गुड़ तोड़ते तोड़ते मुझे पता चला कि चाय उबल गई है। चाय में डालने वाली हूँ अदरक, और अदरक वाली चाय बहुत अच्छी लगती है। और जैसे जैसे विंटर आ रही है ना करीब, तो अभी है ना अदरक अच्छी आने लगी है। मैंने अभी दो दिन पहले जो अदरक लेके आई हूँ ना, बहुत ही टेस्टी है, बहुत अच्छी खुशबू आती है चाय में, और फ्लेवर भी सर्दियों वाली जो चाय का जो फ्लेवर है ना, बस वो फ्लेवर आने लग गया है। और यहाँ आप देख सकते हो गुड़ मैंने तोड़ दिया है, उसके बावजूद भी दो तीन ये बड़े बड़े पत्थर जैसे पीस रह गए हैं, इनको मैं फिर से तोड़ूंगी। और मुझे लगता है मेरे जो अड़ोसी पड़ोसी ना वो सोचते होंगे ये क्या हर दूसरे तीसरे दिन घर तोड़ती रहती है, क्या धमाधम धमाधम, थोड़े दिनों में आवाज़ें आनी शुरू हो जाती है। तो बस हो गया मेरा ये गुड़ तोड़ना। और बस अब आप देख सकते हो यहाँ सामने मैं गुड़ के डब्बे के जो थोड़े बहुत भी गंदे हाथ लगे ना, मैंने उसको हैंड टू हैंड साफ़ कर दिए। तो इसी तरीके से ना किचन हमेशा साफ़ रहता है। आपके गंदे हाथ लगे ना तो जब आपके हाथ में साफ़ सुथरा धुला हुआ कपड़ा आए, उसी वक्त आप उस डब्बे पे उस जगह पे घुमा दो, तो फिर देखो आपका किचन हो या आपका घर हो पूरी तरह ऑर्गेनाइज रहता है। और हाँ, मैंने एक ब्लॉग डाला था ना पहले कि भाई मेरा मैं सोफ़े साफ़ करूँ, तो सच में सोफ़े बहुत साफ़ हुए। ये बात अलग है कि शाम होते होते मेरे हाथ और पाँव में काफ़ी दर्द हुआ, उससे मुझे लग रहा था कि हाँ मैंने दिवाली की सफाइयाँ की है। मतलब सोफ़े का पूरा जो कालिक था ना वो निकल गया, और पहले दिन से ज़्यादा दूसरे दिन ज़्यादा साफ़ लग रहा था, एकदम चमक रहा था। तो यहाँ मेरी चाय हो गई है रेडी। तो बस अभी मैं सारी लाइटें वाइटें बंद करके मस्त सी कोई मूवी वॉच करूँगी। पहले तो ढूंढना पड़ेगा कि नेटफ्लिक्स पे देखूँगी या जी फाइव पे या प्राइम पे। लेकिन जैसे ही चाय लेके सोफे पे बैठी, वैसे ही मुझे याद आया कि मेरे पास एक ब्लॉग पड़ा है जिसको मुझे करना है एडिट। तो मतलब मैंने सोचा यार वो ज़रूरी है, क्योंकि अगर आज मैं एडिट नहीं करूँगी तो कल मैं अपलोड कैसे करूँगी। तो फिर मैंने मूवी का थोड़ा सा प्लान छोड़ दिया। मैंने कहा नहीं, पहले मैं सबसे पहले इम्पोर्टेंट है मेरा ब्लॉग एडिट करना, जिसमें मुझे लग जाएंगे कम से कम डेढ़ दो घंटे, हो सकता है ढाई घंटे भी लग जाएं। तो पहले मैं ब्लॉग एडिट करूँगी, उसके बाद अगर समय बचा तो तो मैं कोई मूवी देखूंगी, वरना फिर मैं वापस काम में लग जाऊंगी, क्योंकि आपको मालूम है घर का काम भी ज़रूरी है। मैं नहीं चाहती मेरे यूट्यूब की वजह से मेरे घर का काम सफ़र करे या मेरी वजह से किसी को कोई प्रॉब्लम हो या किसी को समय पे खाना ना मिले, उनका कुछ काम रुक जाए। तो बस जैसे ही मैंने ब्लॉग एडिट किया, उसको प्रोड्यूस करने के लिए लगा दिया और मैं फिर से आ गई हूँ किचन में, जो मैंने चाय पी थी वो बर्तन साफ़ करने के लिए। और इसी के साथ में बर्तन साफ़ करते ही मैं बनाने के लिए आ गई हूँ रोटियाँ। मैंने कहा अभी फिर मैं वापस जाऊँगी, टीवी देखने बैठूँगी, थोड़ी देर टीवी देखूँगी नहीं, उससे पहले समय हो जाएगा डिनर का। तो मैंने सोचा चलो मैं पहले डिनर बना लेती हूँ, डिनर कर लेती हूँ। तो बस यहाँ पतिदेव के लिए भी मैं रोटी बना दूँगी साथ के साथ। और मेरे पति को ना मैं गरम गरम सोचती हूँ ना कि गरम गरम बना के उतरता एक एक फुल्का उनकी थाली में रखूँ, वो बंदे ऐसे हैं ही नहीं। रोटी तो छोड़ो, परांठे हो, आलू के परांठे हो या कोई भी परांठे हो, उनको गरम गरम थाली में रख दो ना तो वो क्या कहेंगे, थोड़ी देर रुक जाओ इसको ठंडा होने दे, थोड़ी देर रुक जाओ उसको ठंडा होने दे। तो मैं कभी कॉल करके भी बोलूँ ना आज मैंने ये सब्ज़ी बनाई है तो आप आओ, जब मैं गरम गरम पराठे बनाऊँ, गरम गरम रोटी बनाऊँ, बोले नहीं तू बना के रख देना, तुझे मालूम है मैं नहीं खाता हूँ गरम गरम। तो उनको गरम गरम पसंद नहीं है और मैं पूरी उल्टी हूँ, मुझे एकदम ही तवा से उतरती हुई रोटी खाना पसंद है। और जब सानू आती है ना तो वो मुझे गर्मा गर्म रोटी बना के खिलाती है। लेकिन यहाँ मैं मेरे परांठे अचार दही लेके बैठ गई हूँ खाना खाने के लिए, क्योंकि मुझे अचार और पराठे के साथ या मिर्ची के साथ में मुझे दही खाना बहुत पसंद है। वैसे तो रायता खाना पसंद है, पर रायता खुद के लिए अभी कौन ही बनाए, रात को पतिदेव रायता खाते नहीं है। तो बस मैं यहाँ कर रही हूँ मेरा डिनर इंजॉय और आपसे करूँगी एक ही रिक्वेस्ट कि प्लीज़ अगर आपको मेरा आज का ब्लॉग पसंद आया है तो प्लीज़ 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 इसको लाइक करना मत भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरे ब्लॉग कैसे लगते हैं या आपको मेरा ये वाला ब्लॉग कैसा लगा। फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस ब्लॉग को शेयर करिएगा, दोनों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, neetu chouhan vlogs और neetu chouhan family। और यहाँ पर आखिरकार मैंने चला लिया है भारती का शो। मैंने सोचा चलो आज कुछ तो देख ही लेते हैं। और इसके बाद आ गई हूँ मैं दिया बत्ती करने के लिए, क्योंकि शाम का टाइम हो गया। अच्छा, कुछ लोग बोलेंगे कि आप पहले खाना खाते हो फिर दिया बत्ती करते हो। साथ दिया बत्ती का टाइम होता है साढ़े सात बजे के बाद, सवा सात, साढ़े सात, और मैं लंच करती, डिनर करती हूँ सॉरी छः बजे। तो मैं छः बजे तो भगवान की घंटी नहीं बजा सकती, भगवान ही कहेंगे कि तुझे भूख लगी है तो क्या हुआ, हमें क्यों दुखी कर रही है इतनी जल्दी। तो मैं हाँ डिनर मैं छः सवा छः कर लेती हूँ, लेकिन दिया बत्ती मेरी सात, सवा सात, साढ़े सात बजे तक हो जाती है। तो बस यहाँ मैं दिया बत्ती करूँगी, इस ब्लॉग को यहीं ख़त्म करूँगी। और आपसे वही रिक्वेस्ट कि प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा, दोनों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं आपसे एक नए प्यारे से ब्लॉग में। No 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 sorry, मैं तो भूल ही गई कि मुझे तो आज आपको 5 बजे से लेके 10 बजे तक का ब्लॉग शेयर करना है आपके साथ। मतलब 5 बजे से लेके 10 बजे तक का पूरा रूटीन शेयर करना है। तो मैंने तो ब्लॉग ख़त्म कर दिया था, लेकिन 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 इसके लिए सॉरी। तो अभी कर रही हूँ दिया बत्ती, अभी है शाम का वक्त और पतिदेव के आने का वक्त भी हो गया है, तो अभी आने वाले हैं पतिदेव। उससे पहले मैं दिया बत्ती करूँगी और बाकी के कोई छोटे मोटे काम होंगे वो कर दूँगी और फिर भी अगर टाइम मिला तो मैं फिर कोई ब्लॉग देखने बैठ जाऊँगी। और फिर पतिदेव आ जाएंगे तो मैं जो वो दूध लेके आते हैं तो आते ही मैं दूध गर्म करने के लिए चढ़ा देती हूँ। जहाँ यहाँ आप देख सकते हो पति परमेश्वर पधार चुके हैं और दूध गर्म करने के लिए मैं रख रही हूँ। और पतिदेव जो रात को दूध लेके आते हैं ना, मैं रात को ही गर्म करके गैस पे ही छोड़ देती हूँ। सुबह उठती हूँ ना तब मैं उसको फ्रिज में रखती हूँ और फिर नेक्स्ट डे या फिर शाम को यूज़ करती हूँ, तब तक बहुत अच्छी से मलाई आ जाती है जिससे मैं घी बनाती हूँ, आपको मालूम ही है। और यहाँ मैंने दूध गर्म करने के लिए रख दिया है और पतिदेव से पूछा तो वो बोले कि नहीं, खाना मैं थोड़ा लेट खाऊंगा। और खाना खाने के बाद सारा काम ख़त्म करने के बाद मैं आ गई हूँ फिर से मेरे रूम में। अब मैं थोड़ी सी स्किन केयर करूँगी, मतलब गुलाब जल से मेरी पूरी स्किन साफ़ करूँगी, कोई भी क्रीम लगाऊंगी और सो जाऊँगी। और इस ब्लॉग को फाइनली अभी ख़त्म करते हैं। तो बस अब मैं फिर से वही रिक्वेस्ट करूँगी दोस्तों, सॉरी मैं आपको बार बार पका रही हूँ कि अगर आपको मेरा ब्लॉग पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैंने इस ब्लॉग में की है बहुत सारी मेहनत। 5 बजे मैं शुरू हो गई थी और 10 बजे मैं ब्लॉग ख़त्म कर रही हूँ। यहाँ कर रही हूँ स्किन केयर। स्किन करने केयर करने के बाद मैं क्या बड़बड़ा रही हूँ, मेरी जीभ लड़खड़ा रही है, इसके लिए सॉरी दोस्तों। तो बस स्किन केयर करने के बाद मैं चेंज करूँगी, सो जाऊँगी, क्योंकि अभी बजी है नौ बजकर पचास मिनट, दस मिनट मुझे लगेंगे। पानी की बोतल भर के दूंगी पतिदेव को, पूरे घर के खिड़की दरवाजे चेक करूंगी, लाइटें बंद करूंगी, चेंज करूंगी, सो जाऊंगी। आपसे मिलूंगी एक नए से प्यारे से ब्लॉग में। आपको मेरा ये फास्ट फास्ट बोलना कैसा लगा, समझ में आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको पूरा एंटरटेन करूं, इस ब्लॉग में बिल्कुल भी आपको बोर ना करूं, बहुत ही अच्छी चीज़ें बताऊं और बहुत ही अच्छी सी अच्छी सी प्यारी सी आवाज़ में आपके साथ ब्लॉग शेयर करूं। Thank you so much.